आप देख रहे हैं कर्मचारियों और सरकारी योजनाओं से जुड़ी खबरों का आपका अपना चैनल एम्प्लॉय खबर।
नमस्कार दोस्तों, एम्प्लॉय खबर चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर EPS 95 pensioners, PF pensioners के लिए तीन महीने की Pension यहाँ पर जो है प्रदान करने के लिए एक अनुरोध पत्र यहाँ पर Elamram Karim जी की तरफ से माननीय वित्त मंत्री जी के नाम यहाँ पर जो है लिखा गया है। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कोरोना महामारी से प्रभावित होने वाले हर वर्ग के लिए एक राहत पैकेज की घोषणा की गई है, लेकिन इसमें कर्मचारी भविष्य निधि के अंतर्गत आने वाले तकरीबन पैंसठ लाख PF pensioners के लिए किसी तरह की घोषणा इसमें नहीं की गई है। इस विषय में श्री Elamram Karim जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, इन्होंने वित्त मंत्री श्री निर्मला सीतारमन जी को यहाँ पर जो है एक पत्र लिखा है। जैसा कि पत्र की कॉपी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसमें जो है विषय दिया है यहाँ पर PF pensioners को तीन महीने की Pension देने के संदर्भ में। आगे यहाँ पर जो है Elamram Karim जी ने लिखा है कि मैं देश में मौजूदा स्थिति को दूर करने के लिए भारत सरकार द्वारा दिए जा रहे प्रयासों की सराहना करता हूं। वह सभी नागरिकों के लिए इस कठिन समय है एवं कोविड नाइन्टीन के प्रकोप से पूरी आबादी, विशेषकर गरीब श्रमिक और पेंशनरों की आजीविका को प्रभावित किया है। लोगों, लोगों को समर्थन देने के लिए सरकार द्वारा घोषित वित्तीय पैकेज समाज के हर वर्ग द्वारा स्वागत योग्य यहाँ पर कदम है, लेकिन दुर्भाग्य से कुछ सेक्टर घोषित वित्तीय पैकेज में शामिल नहीं किए गए हैं। देश में कर्मचारी भविष्य निधि के PF pensioners इनका एक उदाहरण है। PF पेंशनर समाज का एक हिस्सा है और उन्होंने अपने पूरी कामकाजी जीवन में हमारे देश के विकास के योगदान के लिए, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि PF पेंशनरों के यूनियनों ने अपने पेंशनर्स के निर्धारण के लिए मुद्दों को उठाया था। इन मुद्दों में से अधिकांश अब तक जो है हल नहीं किए गए हैं। वर्तमान स्थिति में PF pensioners पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है और कोविड नाइन्टीन का प्रकोप और देश में तालाबंदी की घोषणा से इन गरीब पेंशनरों की वित्तीय स्थिति और ख़राब यहाँ पर जो है कर दी है। इस प्रपत्र में आगे यहाँ पर Elamram Karim जी लिखते हैं कि इस संदर्भ में मैं, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि एक राहत के रूप में अग्रिम तीन महीने की इन्हें भी प्रदान करें। इससे इन गरीब पेंशनरों को इस अवधि में अपने परिवार की सहायता करने में मदद मिलेगी और आपसे अनुरोध करूंगा कि इस मामले पर तत्काल गौर करें और जल्द से जल्द PF pensioners को अग्रिम तीन महीने की Pension देने की कृपा करें। तो यहाँ पर जैसा कि आप सभी ने को हमने पहले बताया कि यहाँ पर जो है वित्तीय पैकेज जो यहाँ पर राहत पैकेज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी की तरफ से घोषित किया गया था, उसमें EPS 95 PF pensioners के लिए किसी तरह की घोषणा नहीं की गई थी। उसी को लेकर यहाँ पर Elamram Karim जी की जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन्होंने एक आवेदन, एक रिक्वेस्ट पत्र यहाँ पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के नाम लिखा है, जिसमें कि PF pensioners को तीन महीने की Pension प्रदान करने के लिए यह अनुरोध पत्र लिखा है।
दोस्तों, यही वीडियो जानकारी आप तक पहुंचानी थी। आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए बने रहिएगा एम्प्लॉय खबर चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।